हालो दोसतों स्वागत है आप सबी सब्यान एक एंड बहुत सारे अभी विस पर दिवधा में हैं कि मैं क्या करूं क्या ना करू तो और खास के वैसे बचे जो number ऐसे इस अर्लेंच व हैंहा ये ये विए ऊहरा हो चानस में एकिन आलन में एडमिशन लेना चाहते हैं राजुनेंस में एडमिशन लेना चाहते हैं मैंने आलन पे बहुत सारे वीडियो बनाए हैं कि उसका डेजिटल क्लास के उपर या बहुत सारे वीडियो मैंने बनाए हैं तो अगर आप उसे देखे नहीं हैं तो जाके देखिए बहुत सारा कुछ आपके माइंड से क्लियर होगा कि आपको क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए and quota के उपर भी मैंने बनाया है कि क्या इस situation में आपको जाना चाहिए या नहीं जो भी है अगर आपको किसी भी तरीके का डॉट है उसके बैसे बचे जो quota जाना चाहते है या you know किस institute में quota के किसी भी institute में आप admission करवाना चाहते हो तो ज़रूर आप लोग कुछ वीडियो को देख लीजे because ये बहुत सारे बच्चों से मैंने पूछा जानना बहुत सारे analyze करने के बाद ही इस बीडियो को बहुत सारे बीडियो को मैंने बनाया है तो उसको आप जाके देखेगा तो बहुत ज़्यादा benefit होगा अच्छा दूसरी बात क्या देखे नॉर्मली क्या होता था पिछले सालों में कि लगबग में March के last और April तक classes चालू होने लगते थे फेज 1-2 ऐसे करके चालू होने लगता था अभी यह situation है कहने का मतलब July ऐसा situation था जिसमें बहुत ही लेट यानि कि 7th phase ऐसे करके जब आप you know last वाले phase में admission करवाते हो ना तो आपके वैसे भी chance बहुत कम हो जाते क्यों क्यों कि बहुत July अच्छा चलिए मान लेते हैं कि July में आपने admission करवाया फिछली साल के बाद में कर रहा हूं या पिछली से पिछले साल के July में मान लेते हैं अ मिड जोलाई में करवाया यह एवन एगस तक भी कभी कभी चलते रहते हैं ठीक है अब क्या हो गया है कि आपके exam दो बार होते हैं एक बार year के end में एक बार April में होते हैं ठीक है तो समझे जुलाई के बाद आपको proper six month भी नहीं मिलने हैं ठीक से अगर आपने जुलाई या लास जुलाई में करवाया admission किसी भी coaching institute में तो आपको proper 6 महिने भी नहीं तयारी करने को मिलने है और पैसे जितना लगना है वो तो लगेगा ही ऐसा तो नहीं है जो आपने सिर्फ 6 महिना पर है तो आपको यह रो 50 यह 60,000 लेंगा जो इसका proper fee है वो proper fee लेगा और उस 6 महिना में एक साल का syllabus खत्म होगा देखिए सोचने के लिए बहुत सारी चीज़े हैं अगर आप एक student हो खास के मैं बार-बार कह रहा हूँ कि 10th के हो या 11th के हो और कहीं बाहर जाना चाहते हो किसी एस institute में जहां पे आप एक होता है जो tag के पीछे बहुत सारे लोग भागते हैं कि यह tag है तो बहुत अच्छा ही है ऐसा नहीं है और खास के 2020 की बात करें तो इसमें बहुत सारे बच्चे यह सूच रहे हैं कि क्या करो या online coaching ले लू या फिर offline के पीछे जाहू यह रो बहुत सारे दुविधा से बच्चे गुजर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे यह भी अभी भी wait कर रहे हैं अपना time waste कर रहे हैं कि जब यह situation खत्म हो जाएगा जब हर कुछ normal हो जाएगा तो मैं किसी सहर में जाके या कहीं भी किसी भी institute में जाके मैं admission कर बाओंगा तो अगर आप ऐसा सूचते हैं कि जब situation सारे अच्छे हो जाएगे तो मैं जाओंगा तो trust किजिए कि बहुत जादा late हो जाएगा आप कुछ innovative या कुछ ऐसा नहीं करने जा रहे हो जो आप अभी time रहते हुए कर सकते हो ठीक है तो सबसे पहले आप अपने mind में ये clear करो कि आपको करना क्या है बहुत सारे बच्चे को मैंने strictly मैं जो भी बाते बोल हूँ से समझने का कोसिस कीजिएगा ठीक है बहुत सारे बच्चे को देखा है कि बस एक ही रट लगा है यार कि रो तो मैं क्या पता बहुत सारे कोस्चे की online ले लूँगा तो क्या होगा मैं तो offline ही जागे करवाँगा देखिए अगर इस तरीके का अगर आपका मनसा है तो आप totally अपना time अपना career वेस्ट कर रहा हूँ सबसे बरी बात मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अप वहां जाके या अप घर में ही हो तो क्या कर रहा हूँ मुझे नहीं पता आप क्या कर रहा हूँ लेकिन अगर आप सिर्फ इस mentality से अपना घर में बैठे हो घर में कुछ भी नहीं कर रहा हो कि मैं कहीं जाओंगा ये बहुत सारे ऐसे messages मेरे पास आते हैं जिसमें बच्चे कहते हैं कि जो ये जो situation चला है वो खत्म हो जाएगा उसके बाद में जाके करवाँगो वो बहता रहेगा कि अभी online करवा लूँ online में भी धेरो सारे problem बताते हैं कि अगर करवा लिया तो dot pull clear होगा कि नहीं टेस्ट होंगे कि नहीं material मुझे कहां से मिलेगा book कहां से यानि कि हजारों तरीके के तो अगर आप इन सब चीजों से अभी भी उभर नहीं पाए हो तो मैंने बहुत सारे आलन के उपर या कोटां के उपर वीडियो बनाए हैं से आपको बहुत ज्यादा help होने होगा कि आपको क्या करना चाहिए recently अभी UP का result निकला है UP board का result निकला है and UP से भी बहुत सारे बच्ची है जो ये कह रहेते कि क्या करना चाहिए क्या बहतर रहेगा and उसी के करन मैंने बहुत सारे एक के बाद एक के बाद एक वीडियो कोटा पे आलन पे राजोनेस पे बनाते गया कि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो ठीक है तो जरूर आप अभी भी अभी तक भी अगर आप अपने clear नहीं हुए हो अपने thoughts से कि आपको क्या करना है and especially जब आप 11, 12th के बच्चे हो तो यह बहुत गलत है ठीक है क्योंकि अभी जो situation है खासके 2020 जिसके अंदर आप खुदे के student हो आप खुदे teacher हो आप खुद का आप mentor हो हर कुछ आप हो अगर आप अपने हिसाब से analyze करना नहीं चालू करोगे नहीं करना है तो फिर आप बहुत पीछे रह जाओंगे ठीक है मान लेते हैं कि आप ऐसे करते करते जुलाई आपके चले जाएंगे अगस्त चले जाएंगे ऐसा तो नहीं है ने जो मान लेते हैं कि लॉक्ड़ून ख़त्म होगी और पैरंट्स आपको तुरंत भेज़ेंगे ऐसा तो नहीं है ना पैरंट्स को भी कहीं न कहीं डर है कि मैं अपने अच्छों को कैसे बहुत दो वह भी हर कुछ जानेंगे परखेंगे देखेंगे सिच्विशन उसी हिसाब से आपको जहां भी बेजे चाहे डली डली का तो सिच्विशन अभी और भी बुड़ा है या फिर कहीं भी कोटा बेजे तो सोच समझ के ही बेजेंगे ना तो इतना जो आप मैंड मेंटलीटी बना के रखेंगे मुझे आफ लाइन कोचिंग करना या यह वो इतना मत सोचो उतना टाइम नहीं है अगर आपको सच में पढ़ना है अगर आपको जनून है जो भी वाटेवर आपको करना है चाहें इंजिनियरिंग या डॉक्टर जो अभी करना है अब अभी से लग जाओ अभी ही आपका टाइम है अगर आप 10 में हो नॉर्मली यूटीब पर आपको हजारों कांटेंट मिल जाएंगे अगर आप PCM रखना चाहते हो या PCB रखना चाहते हो जब सिचुएशन ठीक हो का तो आप सोच लीजएगा ठीक है एंड कि मैं अभी बात करूं तो अभी जुलाई में भी एक दो जुलाई को मेंस एडवांस और नूइट सब का ओनलाइन कोचिंग खुलने वाले हैं तो अगर आप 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 आलन में ही एड्मिशन करवाना चाहते हो तो आप जितना सा जितना जल्दी हो करवा लो ठीक है क्योंक अगर आपके पास किसी जगह पे पहुचने के लिए एक घंटा है ठीक है सेम डिस्टेंस पे और उसी जगह को कवर करने के लिए सिर्फ आपको 10-15 मिनिट मिला क्या आप कवर कर पाओगे एगजक टाइम पे पहुच पाओगे तो इस सीज को सोचिए ठीक है बहुत सारे महीं तो उनको यह तो प्रॉपर गायड नहीं मिल पा रहा है यह तो हो सकता है कि वह एंपे लिए सब यह खरत्व को किंआं है तो कि क्या करना ही सिंपिली अगर आपको किसी भी टरीके का डॉइ息 हूआ तो आप मुझे कमIN सक्सक्रि में कमेंट कर सकते हैं और comment अगर मालीजें आपका dot बहुत ज़्यादा है या जो आप comment में नहीं कर सकते हो आप मुझे Instagram पर follow करके Instagram पर कर सकते हो मैं proper जितना मुझसे हो पाएगा मैं हमेसा यही कहता हूँ जितना मुझसे हो पाएगा वो जरूर मैं आप लोगों को help करूँगा तो सबसे जादा जरूरी है कि आप तो पहले समझने का कोसिस कीजिए जो भी आप content देख रहे हो वो समझने का कोसिस कीजिए ठीक है और मैंने बहुत सारे helpful video बनाए हैं आप के लिए उसको जाके देखिए अगर वहां भी आपके डॉट क्लियर नहीं हो रहे हैं तो जरूर आप कमिल कर सकते हैं आप मुझे इंस्टा पर फॉलो करके यह कर सकते हैं उसके बाद में आपको कुछ ना कुछ ऐसा चीज जरूर आप लोगो को बता दूँगा जो आपके लिए आपके लाइफ के लिए इंपोर्टन रहेगा क्यों क्योंकि अभी अगर आप अपने लाइफ को नारिस्त नहीं करोगे अगर आप 10th के बच्चों हो 11th के बच्चों तो मुस्किल थोड़ा सब मुस्किल हो जाते हैं समझ रहे हो यह आपका यह जोना स्टार्टिंग जहां पर अगर आपने जीजान लगा दिया ना तो बहुत कुछ सॉटर्ट हो जाते हैं आपके लाइफ में अगर अप खुद बेटर बनना चाहोगे ना तो अब बन सकते हो बहुत सारे कुछ अभी आपको फ्री आफ कोस्ट एवे लेवल है आपके घर में बैठे ही तो प् जैंत के बच्चे हो अगर आपने अभी तक भी डिसाइड नहीं कर रहा है तो सबसे पहले एक दिन का टाइम लोग डिसाइड करो फाइमली के साथ बैटो या खुद अकेले जो भी करना है डिसाइड करो कि आपको करना क्या है आपका इंट्रेस्ट किया है ठीक है अगर तो कहले ज़सी करो इसके बाद बीडियो देखो मैंने बहुआ सारे इंपरेंट इंटी बनाए उस पीडियो को जाके देखो खंगा लो सुर्ह सारा कर सारा एक दिन襲िह को बहुत बराबरा नहीं बनाया है ऑथ को है इसके बाद आप क्या कर सकते हो Under design लेने का टाइब तो decision आप सोच समझ के लो लेकिन अगर फिर भी आपको किसी तरीके का जिनों dot आता है तो आप मुझे comment कर सकते हो या नहीं तो आप मुझे insta पे follow करके message कर सकते हो यह रो अगर मुझे लगेगा तो मैं आपसे बात कर सकता हूँ आपको बता सकता हूँ ठीक है तो इन सब चीजों को करो और भाई life में stuck मत रहा करो life में आगे बढ़ने की खोसिस करो decision low time से low, थोरा time लगाओ लेकिन decision अच्छे लो ठीक है तो बस यही कह रहा हूँ आप लोगों से कि stuck मत हुआ करो ठीक है तो मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों को यह content पसंद आया होगा अगर यह content आप लोगों को पसंद आया है तो जितना से जितना ज्यादा हो सके उसको share कीजेगा दोस्तों